ओ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपको गुलाब फूल के आयुर्वेदिक लाभ बतलाने जा रहा हूँ। आप तो जानते ही हैं, गुलाब सबसे लोकप्रिय फूलों में से एक है। शायद ही गुलाब से ज़्यादा कोई लोकप्रिय फूल हो। और सभी के सम्मान को बढ़ाने में, सुख शांति देने में, हार बनाने में, देवताओं को अर्पित करने में इसका प्रयोग करते हैं। और मस्तिष्क में शांति आए, अवसाद मिटे, उसमें इसका प्रयोग होता है। परंतु इसका औषधि जो गुण है, उसमें बहुत कम लोग इसका प्रयोग करते हैं, जबकि ये बहुत ही अति लाभकारी है। इसके ऊपर मैंने बहुत ज़्यादा प्रयोग किए हैं, इसलिए मैं आज आपको इस पर बताने जा रहा हूँ विशेष रूप से। तो देखिए, पहले गुलाब को दिखला। यहाँ आश्रम में ये गुलाब है, ये रोज़ा सेंटिफोलिया, इसे रोज़ा सेंटिफोलिया कहते हैं, इस वैरायटी का है। और रोज़ा डेमस्कस भी होता है, इसका जो बोटेनिकल नेम है रोज़ा डेमस्कस का। ये बड़े बड़े जो गुलाब होते हैं वो उस वो उसमें खुशबू कम होती है, जिसमें खुशबू ज़्यादा होती है वो छोटे छोटे देसी गुलाब होते हैं। ये देखिए, ये देसी गुलाब है, इसमें खुशबू बहुत ज़्यादा होती है। और जिसमें खुशबू ज़्यादा होती है छोटे गुलाब हैं और इस रंग के हैं। गुलाब भी कई रंग के होते हैं, पीले, काले, लेकिन इस रंग के जो हैं ये सबसे ज़्यादा औषधि में प्रयोग होते हैं, इसीलिए इसको मैंने चुना है। तो इसके वह लाभ है। गुलाब जल के विषय में लोग जानते ही हैं, आप लोग भी जानते होंगे। इसे आँखों में डाला जाता है, नेत्र रोग के लिए ये बहुत ही अच्छा होता है, आँखों की रोशनी को बढ़ाने वाला होता है। इसका अर्क निकाला जाता है और तब डाला जाता है। इसे खाएंगे तो भी फ़ायदा करेगा और अर्क डालेंगे आँख में तो डायरेक्ट फ़ायदा करेगा। जिन्हें नींद नहीं आती है उनके लिए यह बहुत ही अच्छा है, यह नींद प्रदान कराने वाला है, इसीलिए आपको अनिद्रा की शिकायत है तो गुलाब फूल खाइए और सोने के पहले अपने बिस्तर के पास गुलाब का फूल रखें और फिर देखें कि आपको नींद कितनी अच्छी या मीठी नींद आएगी। सारे अवसाद, सारे थकान को यह फूल दूर करता है। इसके बाद गुलाब का जो दूसरा फ़ायदा है, जो बुखार है, माइग्रेन बुखार, उसमें यह काम आता है। माइग्रेन बुखार में उसको दूर कर देता है। वयस्क के लिए दो दो फूल दो टाइम, और जो बच्चे हैं उनके लिए एक फूल काफ़ी है। इसका आप गुलकंद भी बना सकते हैं। गुलकंद बना के रखेंगे उसका भी लाभ होगा। उसके लिए जो एक अनुपात दो में रखा जाता है, मिश्री के साथ बनाया जाता है, इसको शहद में भी बनाया जाता है। आप जितना गुलाब का फूल लेंगे, जितना अगर एक किलो यह लेंगे तो दो किलो उसको ले लेंगे मिश्री को, इसको उसमें मिक्स कर देंगे रगड़ रगड़ करके, और मिश्री का पाउडर बना लेंगे, उसमें इसको डालेंगे, धूप में रखेंगे, मात्र दस बारह दिन में आपको तैयार हो जाएगा। इसके बाद आप और भी इसके विषय में बताऊंगा। आप तो लोग जानते ही होंगे कि गुलाब का फूल कैसे लगाया जाता है। ये तो सालों भर फूलता है, लेकिन जाड़े में ज़्यादा फूलता है। और इसको, इसके डंठल को काट के लगा देंगे तो ये आराम से पकड़ लेता है। बरसात के दिनों में कोई दिक्कत नहीं है इसको लगाने में। और ये पौधा ज़्यादा अधिक से अधिक ये सात आठ फीट का पौधा होता है। यह अल्सर में बहुत काम आता है। मैंने अल्सर में देखा है, जब डॉक्टर बहुत दवाई देते हैं और आता है तो ये अल्सर में तो ये बहुत ही लाभ करता है। अगर आंतों में घाव हो गया है तो इसे इसे एकदम ठीक कर देगा यह। इसका मैंने कब्ज में भी देखा है, प्रयोग बहुत अच्छा है। कब्ज में आप इसे दे सकते हैं छोटी हरड़ के साथ या त्रिफला के साथ, ये कब्ज को तोड़ देता है। बहुत मृदु विरेचक होता है, आराम से धीरे धीरे निकाल देगा। गैस में बहुत जिनको वायु गोला बनता है उसमें ये बहुत ही लाभकारी है। गुलाब का फूल खाइए, गुलकंद खाइए, और अगर आप इसके साथ खाएंगे हींग के साथ और खाने वाले सोडा के साथ, तो गोला को तुरंत ख़त्म कर देता है। यह हृदय रोग के लिए अति लाभकारी है। जैसे जिन लोग को हृदयाघात होता है या रक्तचाप बहुत बढ़ा रहता है या वाल्व खराब हो गया है या दर्द होता है हृदय में किसी कारण से, ब्लड सर्कुलेशन में दिक्कत है, तो यह बहुत ही लाभ करेगा। इसका दो दो फूल आप खा लें, एकदम हृदय एकदम फिट हो जाएगा। किसी प्रकार का कोई भी ऑपरेशन अगर डॉक्टर ने कहा है, आप उनकी बात मत मानिए, खाली गुलाब का फूल खाइए और अर्जुन के छाल के साथ, बस इतना करना है। जितनी मात्रा में यह रहेगा उतना ही मात्रा में अर्जुन की छाल रहेगा। फिर देखिए चमत्कार इसका। यह चर्म रोग के लिए बहुत ही बढ़िया होता है। चंदन के साथ और हल्दी के साथ मिला करके गुलाब का रस जो है चेहरे पर लगाने से यह कांति लाता है, चेहरा चमकने दमकने लगता है। गुलाब में यह चमत्कारिक चीज़ है। इसकी खुशबू, यदि आप इसकी भीनी भीनी खुशबू होती है, जानते ही आप लोग, बस इसकी खुशबू लेंगे आप तो प्राणायाम अपने आप होने लगेगा, क्योंकि आप इसकी खुशबू लेने के लिए आप ज़ोर से सांस खुद ही लेंगे, बस सूंघिए, आप देखिएगा आपका फेफड़ा फैलने लगेगा। और यह जो है शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा को बढ़ा देता है, और बहुत चमत्कारिक ढंग से बढ़ाता है, और सांस संबंधित जो भी बीमारी है दूर होता है, क्योंकि यह जो है थोड़ा सा कसैलापन होता है तो ये कफ को काटता है, इसीलिए यह सांस में भी बहुत काम आता है। चाहे टीबी की परेशानी हो, चाहे दमा हो, सांस फूलती हो, उसमें भी लाभकारी है यह। यह मोटापे में भी लाभकारी, जिन लोगों को मोटापा हो जाता है अगर वे खाएंगे तो मोटापा भी यह दूर करता है। यह एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी रखता है, अगर इसे खाएंगे तो मुंह की गंध जो है वो दूर होती है, और इससे मसूड़े भी मजबूत होते हैं, क्योंकि इसमें कुछ कसैलापन होता है तो मसूड़े काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। अब इसकी जो है आप देखेंगे कि और भी जो नस्लें हैं तो वो उतना तो उतना लाभ नहीं कर पाएगी, लेकिन यह नस्ल तो खैर बहुत ही ज़्यादा लाभ पहुंचाने वाली नस्ल है। यह अम्लता को दूर करता है, जिन लोगों को एसिडिटी की शिकायत है उसमें बहुत ही काम करेगा। गुलाब का फूल कमल के फूल के साथ ले लें, बहुत ही ये दोनों मिल जाएंगे तो बहुत डेडली कॉम्बिनेशन बनता है, एसिडिटी को दूर करता है। यदि आपको बवासीर है, खूनी बवासीर विशेषकर, तो खूनी बवासीर को तो ये दो दिन में ख़त्म कर देता है। अगर पुराना है तो चार दिन ले लेगा, और नया में तो दो दिन में ख़त्म कर देगा। आप आजमा के देखिए, इतना लाभदायक है यह। ये सामने में मोर पंखी आप देख रहे हैं, इसी मोर पंखी के साथ जो है आप ये मोर पंखी के पत्तों के साथ जैसे गुलाब के पंखुड़ी को लीजिए या सिर्फ गुलाब का फूल ही खा लीजिए, आपको खून तुरंत बंद कर देगा। ये दो दिन में बंद कर देगा। पुराना मर्ज है तो चार दिन या छः दिन में बंद कर देगा। और दो दो या तीन तीन मात्रा में जैसे खून जाता है उसी के हिसाब से ही इसका आप लेंगे।
तो और भगंदर में भी आपको काम करेगा ये बहुत। आंतों में यदि घाव हो गया है तो उसमें बहुत काम करेगा। मुंह में छाले हैं तो बहुत काम करेगा। दांत के मसूड़े में काम करेगा। महिलाओं में ल्यूकोरिया संबंधित समस्या होती है, मासिक धर्म में अनियमितता होती है, तो उसमें जो है सेमल के फूल के साथ इसका सेवन किया जाता है तो ये काफ़ी लाभ पहुंचाता है। तो पुरुषों में भी जो धातु क्षीणता होती है तो अश्वगंध के साथ लिया जाता है। और नामर्दी की शिकायत है, शीघ्र पतन की शिकायत है, तो धातु क्षीणता या नामर्दगी है तो अश्वगंध के साथ लें तो बहुत ही लाभ करेगा। ये एंटी स्पैज्मोटिक भी होता है। मांसपेशियों में यदि खिंचाव आ जाए तो उसमें भी यह बहुत लाभ करता है। एंटीसेप्टिक भी होता है, कहीं भी घाव हो गया है या कट गया है तो वहाँ भी इसे आप लगा सकते हैं। अमरूद के पत्ते के साथ लगाएं, उसके रस के साथ, तो बहुत ही लाभ करेगा। यह शरीर की शुद्धि करता है, क्योंकि शरीर के जो जहरीले तत्व है ना, उसको यह निकाल देता है, यह क्लिनजिंग प्रॉपर्टी रखता है। तो यह इसमें एक बहुत बड़ी खूबी होती है। अगर आंतों में सूजन है या कहीं भी सूजन है तो उसको भी दूर करता है यह। जिन लोगों का हृदय में दिक्कत आ जाती है या लीवर में या किडनी में, उनको सूजन की समस्या हो जाती है, तो यह सूजन की समस्या को दूर करने वाला है। आप इसका सेवन करेंगे, सूजन की समस्या आपकी यह दूर कर देगा। तो यह आप देख रहे हैं कितना इसमें गुण है। अगर शरीर में लाल लाल चकते अगर आपके निकलते हैं तो लाल लाल चकते निकलते हैं तो यह फूल खाएंगे तो आपको लाल लाल चकते दूर हो जाएंगे। वो चकते निकलते ही इसीलिए हैं। और सबसे बढ़ कर के बात जो आज मैं बताने जा रहा हूँ, वो जो कैंसर की जो शिकायत है, जिन लोगों को कैंसर है, चाहे कहीं कैंसर है, ब्रेन में कैंसर है, पेट में कैंसर है, स्किन कैंसर है, कोई भी कैंसर है, उसमें गुलाब का फूल वरदान है। गुलाब के फूल के साथ आप चंदन ले लें और अर्जुन की छाल ले लें और इसको खाएं अश्वगंध के साथ, कैंसर को ख़त्म कर देगा। तो इतने ज़्यादा ये इसके पास गुण है कि वर्णन करना कठिन है, बखान करना कठिन है इसका। और ये बहुत ही अचंभा वाला है यह पौधा।
ये हम लोग का बाइल प्रोडक्शन को भी बढ़ाता है। विशेषकर उन लोगों को जिनका ऑपरेशन हो गया है स्प्लिन निकाल दिया गया है, पित्ताशय निकाल दिया गया है तो ये यही है, गुलाब ही है जो पचा के उसको निकाल सकता है, जो भी वे खाते हैं। तो इसलिए इस गुलाब की महिमा को समझिए, इसका सेवन कीजिए। बराबर एक आध गुलाब कहीं भी मिलता है, चलते चलते राह चलते मिलता है, खा लीजिए कहीं भी, बहुत ही गुणकारी है। और देखिए मैं अभी आपके सामने में खा करके इसे दिखाता हूँ। देखिए आपके सामने मैंने तोड़ा और देखिए मैं खा लेता हूँ। ये कूलेंट भी है, यानी आपके शरीर की गर्मी को निकालता है। जिन लोग को लू लगती है, नाक से खून बहता है, तो उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। शरीर को ठंडा रखेगा और खून बहना को दूर करेगा और ब्रेन पावर को बढ़ाता है, सात्विक गुण लाता है, आध्यात्मिक गुण लाता है। इसीलिए गुलाब का इतना महत्व है। सात्विक गुण लाता है ये और व्यक्ति को धार्मिक आध्यात्मिक बनाता है। अच्छी नींद के साथ ही अच्छा तेज दिमाग देता है। यह सोचने समझने की क्षमता को बढ़ाता है, विश्लेषण की क्षमता को बढ़ाता है। चक्कर आते हैं तो चक्कर को दूर करता है। ये महान औषधि है, तो इसका सेवन करते रहिए। घर में लगा लीजिए फूल, गुलाब का फूल लगा लीजिए पौधा, और इसका सेवन करते रहिए और बिल्कुल निरोग रहिए। सिर्फ इसको खाएंगे तो आप निरोग रह सकते हैं। ओम हरि। गुलाब का एक और फ़ायदा यह है कि इसको खाएंगे आप तो आपके सारे शरीर की जो दुर्गंध है वो ख़त्म हो जाएगी, यानी आपका शरीर ये खुशबूदार बनाता है। यह इसका अंतिम फ़ायदा आपको बता। तो इस अंतिम फ़ायदे के साथ ही सभी को ओम हरि।